जयाएं दोस्तो मैं नवीन सर्मा आप सभी का स्वागत करता हूँ आसा करता हूँ आप सब अच्छे हैं बहतरीन हैं दोस्तो हम आज अपका चैप्टर पढ़ रहे थे इंटरनेट और डवलु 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 हवाज नहीं आ रही है ठीक हवाज सुन पा रहे है मेरी ठीक हवाज ये कि अब प्राइवेट क्यों रखे हैं किसने स्चेडियूल की गए है अभी सुरू है चलो तो दोस्तो हम पढ़ रहे थे आपका इंटरनेट और डवलु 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 जिसमें कि मैंने आपको बताया था कि इंटरनेट का जो आधार बना था वह बना था आपका आर्पानेट और आर्पानेट जो की एक पिरकार का नेटवर्क था और नेटवर्क के बारे मे मैं आपको बता रहा था जिसमें हम network के types में बात कर रहे थे और type of network हमने पढ़े थे जिसमें आप मेरे साथ एक बार repeat करेंगे एक network हमने पढ़ा था local area network इसके बाद हमने देखा था क्या पैन भी हम पढ़े चुके थे personal area network personal area network इसके बाद वचे लेन हम पढ़ चुके थे लोकल, एरिया नेटवर्क और इसके एक्जामपल्स भी हम देख चुके थे कि किसी एक आफिस या बिल्डिंग में आपका लेन होता है, पर्मनेंट जो आपका परसनल परसनल एरिया नेटवर्क होता है, वह है किनी दो नेटवर्क के साथ बनाया गया एक नेटवर्क, ऐसा नेटवर्क होता है जो कि बहुत छोटे छेतर के लिए बनाया जाता है, जिसका एक उधारन मैंने आपको बताया था, ब्लूटूथ इसके बाद हम पढ़ रहे थे आपका मैन मेट्रो पॉलिटन एरिया नेटवर्क, मेट्रो पॉलिटन एरिया नेटवर्क, जिसमें मैंने आपको बताया था कि इसका सबसे बेस्ट एक्जमपल है, आपका केबल टीवी जिसका बेस्ट एक्जमपल था आपका केबल टीवी इसके बाद बात कर रहे थे हैं बच्चे इसमें सबसे लाश्ट मम ने बात की थी वैन की Wide Area Network जो की मैंने आपको बताया था कि विस्म में एक देश से दूसरे देश तक को भी जोड़ता है तो यह होता आपका Wide Area Network जिसका एक Best Example मैंने आपको बताया था 5G and 4G यहां तक एक लाश बच्चे हम समझ चुके थे इससे आगे हम चलते हैं तो हम इंटरनेट को और अच्छे से समझेंगे कि Network की साहता से अभी Network के बारे में हम पढ़ रहे हैं तो इसके बाद आप देखते हैं अब बात आती है सबसे पहले 1969 में 1969 में अमेरिकी रक्षा विभाग अमेरिकी जो आपका American Defense Department था अमेरिकी रक्षा विभाग ने अमेरिकी रक्षा विभाग ने AirpaNet का विकास किया किसका विकास किया बच्चे AirpaNet का विकास किया AirpaNet क्या था इस बात को समझेंगे AirpaNet था आपका बच्चे आप इसका पूरा नाम लिखेंगे मैं आपके कमेंट्स का इंतजार कर रहा हूँ Advanced Research Project Agency Net यह आपका बच्चे नाम था AirpaNet का पूरा नाम Advanced Research Project Agency Net यह एक नेटवर्क था जो कि अमेरिकी रक्षा विभाग दुबारा तयार किया गया था इसी नेटवर्क को कहते हैं बच्चे कि यही नेटवर्क इंटरनेट के विकास का आधार बना यही नेटवर्क यानि इसी नेटवर्क की साहता से इंटरनेट का विकास हुआ यही नेटवर्क इंटरनेट का आधार बना इतनी बात समझने बच्चे तो इसके बाद आप देखेंगे छोटी सी बात इसके बाद आप देखेंगे छोटी सी चीजे कि यही नेटवर्क इंटरनेट का आधार बना तो जब इंटरनेट का आधार बना तो बच्चे 1989 में 1989 में क्या होता है 1989 में टिम बर्नर्स ली ने टिम बर्नर्स ली टिम बर्नर्स ली ने HTML और HTML और WW का विकास किया WW का विकास किया यानि इनका फाउंडेशन किया टिम बर्नर्स ली ने छोटी सी बात समझेंगे बच्चे टिम बर्नर्स ली आपके सामने दो सब्द हैं HTML एंट www इन दोनों सब्दों को समझेंगे इनका विकास हुआ 1989 में किसने किया टिम बर्नर्स ली ने आप कमेंट में इनकी फुल फॉर्म से लिखें सभी की जो भी आपकी फुल फॉर्म इसकी है यानि कि HTML का पूरा नाम क्या होगा और WW का पूरा नाम क्या होगा तो बच्चे डबलू डबलू से समझते हैं WW World Wide Wave Worldwide Wave Wave से आप समझते हैं एक जाल है क्या है? एक जाल है जाल भी कैसा है? पूरे वर्ल्ड वाइड विस्तरत है पूरे विस्व में फैला हुआ है जी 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 पूरे यानि की विस्व भर में फैला कम्प्यूटरों का जाल ये है आपका World Wide Wave और World Wide Wave के लिए आप देखते हैं की World Wide Wave यानि विस्व भर में जो कम्प्यूटरों का जाल फैला हुआ है तो इसको control और organize करने के लिए लिखेंगे www को organize करने के लिए एक organization है जिसका नाम है www wwwc इस बात को समझेंगे बच्चे www.wc क्या है तो यह बात है आपकी world wide wave consortium consortium इतनी बात समझेंगे यानि कि विस भर में जो computer का जाल फैला हुआ है इस पूरे network को आप बोलते हैं www www वर्ल्ड वाइड वेव और इस वर्ल्ड वाइड वेव के regulants जो आपके होंगे और इनको निर्दारित करने के लिए यानि क्या नियमों पर यह चलेगा इन नियमों को निर्दारित करने के लिए एक संस्था है जिसका नाम है आपका world wide wave consortium इतनी बात समझ रहे हैं उच्चे इतनी बात के लिए रहे बड़ी छोटी सी बात है और एक सब्दा आपका था क्या html एक सब्दा आपका html html का पूरा नाम होता आपका hyper text hyper text markup language hyper text markup language अभी html क्या होता है तो इस बात को आप समझेंगे html होता है आपका किसी web page को तयार करने के लिए किसी web page को तयार करने के लिए software किसी web page को तयार करने के लिए जो आपका software होता है वह होता है आपका क्या html यानि कि ये एक ऐसी language है कैसी language है ऐसी language है जो की किसी web page को तयार करने में काम आती है हमारे सामने एक नया सब्दा है बच्चे web page एक नया नाम क्या है हमारे सामने web page तो आप देखते हैं जब किसी आप site को जब किसी site को आप access करते हैं जहां इसका address लिखा हो किसी site को आप access करते हैं बच्चे इस बात को समझेंगे class को इतने आप share करेंगे हरी संकर उपास ना खुलबे उपास ना खुलबे बच्चे इंगलिस में क्या है किसी webpage को तयार करने के लिए तो इतनी सी बात समझे to prepare a webpage to prepare a webpage the software called आपका markup html hypertext markup language इसके बाद देखेंगे बच्चे इसमें हिंदी इंगलिस का कुछ नहीं है गौरब कुमार मेरा भारत महान बहुत सांदार बच्चे समझेंगे तो आप जब किसी webpage की बात हम कर रहे हैं webpage आप किसी webpage को access करना चाहते हैं यानि कि आपने किसी link पर click किया link समझते हैं आप किसी link पर आपने click किया तो क्या खुल कर आया आपके सामने एक view आया अभी बात कर रहे हैं सिर्फ क्या है एक view आया उसी view को क्या बोलते हैं internet की साहता से अगर खुला है तो उसी को बोलेंगे हम web page यानि कि आप मानिया आपने Google को क्लिक किया और Google का जो आपका home page आया जो view आया उसी को क्या बोलेंगे web page और web page पर क्या लिखा होता है बच्चे यहाँ address क्या होता है आप देखना आप देखते होंगे www.youtube.com अभी आप इस बात को समझेंगे आप इस वीडियो को देख पा रहे हैं जो आप इस वीडियो को देख पा रहे हैं इसका कारण क्या है कि आपने www पर इसको access कर लिया किसी link के माद्धिम से जो link आपको प्राप्त हुआ हमारे माद्धिम से तो इस बात को समझेंगे बच्चे किसकी वज़े से हुआ ये www www पर जो access आप किसी site को करते हैं इसके लिए होता है आपका URL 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 क्या होता है इसको समझेंगे पहले URL का पूरा नाम देखते हैं Uniform Resource Locator Uniform Resource Locator रितिक चौदरी बहुत बहुत धन्यवाद एक होता है आपका URL Uniform Resource Locator इस बात का क्या मतलब है URL होता है किसी website का पता क्या बोलेंगे बच्चे इसको किसी website का पता बच्चे किलास को शेयर कर देंगे आप सब भी किलास को आप लोग शेयर करेंगे चीक है ओके परमानन दियादव बिलकुल आप ठीक के रहे हैं आपकी बात को तवज्जो दी जाएगी चलो अमाइरा इस बात को सुनेंगे बच्चे अभी हम बात कर रहे हैं कि किसी कंप्यूटर में हमको किसी लिंक पर पहुचना है यानि कि किसी webpage पर हम पहुचना चाहरे हैं तो इसके लिए हम किसका प्रियोग करते हैं यह address हमको कौन प्रोवाइड करेगा URL Uniform Resource Locator और एक बात मैं आपको समझा रहा था www क्या होता है विस्व भर में फैले हुए कंप्यूटरों का जाल जो की आपस में क्या है connected है यह होता है आपका www और www के लिए आप एक चीज देखेंगे एक टर्म आपती है आपके सामने www आप जानते हैं इस टर्म को तो बताएंगे आप बच्चे इसका पूरा नाम लिखेंगे इसका पूरा नाम आप लिखेंगे इसके बाद आप लिखेंगे बच्चे विपिन जुगला बहुत दिन में दिखाई दिये बई बहुत सांदार एकजाम अकेडमी ये बच्चे पढ़ेंगे आप डवलू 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 इसका मतलब है कि जब आपका डवलू डवलू बना था 1994 में तब विकास हुआ था आपका जिस तरह मैं डवलू डवलू को एक नाम दे सकता हूँ W3 और 3W क्या नाम दे सकता हूँ W3 और 3W इसी तरह में इसको नाम दे सकता हूँ 4W और W 4 तो इसके control के लिए एक आपका बनाई गई जो संस्था थी वैती आपकी World Wide Wave Warm World Wide Wave Warm इतनी बात समझ रहे है नोट कर चुके इस बात को अब बच्चे बात आती है Internet Internet से जुड़ने के लिए आपको क्या क्या चाहिए Internet से जुड़ने के लिए आपको जरूरी चीजे क्या है उससे पहले भी आप एक देखेंगे गौरब कुमार एक भी परसन नहीं बचेगा भाई एक भी परसन PDF बहुत जल्दी मिलनी सुरू हो जाएंगे आप PDF के बारे मना बोले बच्चे निश्यंत रहें PDF जैसे ही आपकी Classes बंद हो जाएंगे YouTube से आपको regular पुरानी PDF और नई PDF सब आपको Series से मिलेंगी छीक है इसके बाद देखेंगे बच्चे UPSI का बच्चे बैच होता है आपका सुबह प्रितिक चौदरी आपका नाम मेंक है तो नाम ऐसे की रगर कवे रितिका जैसा चलो इसके बाद क्या बात कर रहे थे मुझे इंटरनेट के लिए जरूरी चीजे क्या है इंटरनेट से जुड़ने के लिए जरूरी चीजे क्या है तो आप देखेंगे इंटरनेट पर प्रियुक्त प्रोटोकॉल्स इंटरनेट पर प्रियुक्त प्रोटोकॉल्स पहली प्रोटोकॉल होती है बच्चे आपकी TCP IP TCP IP और एक होती है आपकी प्रोटोकॉल बच्चे क्या? HTTP HTTP चलो कोई बात नहीं इसके बात देखेंगे आप बच्चे गौरव ध्यान से देखेंगे ये तीन प्रोटोकॉल हमारी इंटरनेट पर यूज होती है जिसमें TCP होती है आपकी Transmission Transmission Control Protocol एक होती है बच्चे आपकी इंटरनेट प्रोटोकॉल Internet Protocol HTTP होती है बच्चे आपकी Hyper Text Transfer Protocol इस बात को समझेंगे बच्चे प्रोटोकॉल होती क्या है ये प्रोटोकॉल होती क्या है आपकी मनू बात को समझेंगे तो एक बात है कि इंटरनेट पर आपके एक Computer है एक और इस Computer से आप इस Computer को Connect करना चाह रहे है तो इसके लिए बच्चे देखते हैं कि आपको कोई सूचना भेजनी है कोई सूचना आपको इस Computer को प्रदान करनी है तो यह जो सूचना का आदान प्रदान होता है मैंने आपको बताया सुरू आतमी सूचना के आदान प्रदान के लिए किसका प्रियो करते हैं हम इंटरनेट का तो जो सूचना का आदान प्रदान होता है सूचना का आदान प्रदान आदान प्रदान से मतलब जो आपकी Information Exchange का काम है यह है जो आपका काम होता है इसके लिए कुछ नियम है इसके लिए कुछ नियम है उनी नियमों को हम बोलते हैं बच्चे प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल को हम क्या कह सकते हैं सेट आफ रूल्स तो इनका क्या काम है आसानी से समझें कि सबसे पहले जब चीज आपकी एक सिस्टम से यानि कोई डाटा एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम की तरफ जाएगा तो सबसे पहले TCP सबसे पहले TCP उसको bundles में तोड़ देता है bundle से मतलब छोटे छोटे packet बनाने का काम कौन करता है छोटे छोटे packet यानि की packet से मतलब वो जो आपका information है उस information को छोटा छोटा रूप में कर देना वो जो information आपकी है उसको छोटे छोटे packet में बदल देना ज्यान से समझेंगे बच्चे इदर जो आपकी information है जो information आपकी जाएगी वह है छोटे छोटे packet में तोड़ी जाती है पहले और छोटे छोटे पैकिट में तोड़ने का काम कौन करता है Transmission Control Protocol Transmission Control Protocol इसके बाद बच्चे इसको Enhance या Extend करने का काम कौन करता है Extend कौन करता है इसको इसको Extend करने का काम करता है आपका IP यानि कि किसी Information को पहले पैकिट में तोड़ा जाएगा चोटे चोटे पैकिट में और चोटे चोटे पैकिट में ही हमेशा याद रखेंगे कि जो इंटरनेट पर सूचनाओ का आधान पिरदान होता है वह है चोटे चोटे पैकिट में होता है चोटे चोटे अब पैकिट से मतलब थैली नहीं है कोई कभी दूद की थैली समझ लो प मेंट करने काऊं का में इंट्रनेट प्रोटोकॉल में चोटे चोटे-चोटे करने का में इसका में आपकी ट्रमेशाथ होती है इसी को बोलते हैं बच्चे एक प्रोटोकॉल है HTT HTT P Hyper Text Transfer Protocol Hyper Text Transfer Protocol Important बात हिर नोट करेंगे इस बात को HTTP की बात मैं आप से कर रहा था Hyper Text Transfer Protocol की और HTTP के माध्यम से बच्चे कुछ भी आपका डाटा ट्रांसफर होता है तो वे data होता है आपका Unsecure कैसा होता है Unsecure data यह है A सुरक्षित रहता है दूसरी बात आती है आपकी अगर data A सुरक्षित है तो फिर इस data को सुरक्षित किस तरह से किया जाएगा तो data को सुरक्षित करने के लिए होता है बच्चे HTTPS HTTPS Hyper Text Transfer Protocol Secure ध्यान सा समझेंगे Hyper Text Transfer Protocol Secure Hyper Text Transfer Protocol Secure इसके बाद आप देखेंगे कि जब डाटा आपका Secure करना हो तो किसका प्रियोग करेंगे जैसे की आप इंटरनेट पर अपने Pen Card की Details भेजते हैं इंटरनेट पर आप अपने Pen Card या Bank Account की जो Details है उनको एड़ करते हैं तो यह आपकी एक निजी जानकारी है जिसको कोई चुरा सकता है चुरा कौन सकता है? हैकर चुरा सकता है हैकर के बारे में हम बाद में बात करेंगे कि हैकर दो टाइप के होते हैं एक White Hat हैकर और एक Black Hat हैकर तो जो चोरी का काम करते हैं इंटरनेट पर सूचना को चुराने का काम करते हैं उनको बोलते हैं हम Black Hat Hackers तो Black Hat Hackers यानि कि यह जो सूचना जा रही है यह सूचना कोई चुराना सके इसके लिए होता है HTTPS समझ रहे हैं बच्चे समझ रहे हैं तो थम सब करें तो इसके बाद देखें आप internet से जुड़ने के लिए जरूरी चीजे ह HTTP और HTTPS के बीच का अंतरा आप समझ गए होंगे बच्चे Extend Extend का मतलब होता है Extend का मतलब होता है Strength दे देना मैंने आपको बताया तक कमजोर signal को मजबूत करना यानि की signal की strength बढ़ा देना Extend मतलब होता है बढ़ाना और TCP सिर्फ bundles में बाटता है इसको आगे proceed करने का जो काम है वह होता है आपका Internet Protocol का और इस बात के लिए बात याद रखेंगे कि Internet पर Internet पर सरवादिक प्रियुक्त प्रोटोकॉल सरवादिक प्रियुक्त प्रोटोकॉल कौन सा है प्रोटोकॉल मतलब कौन से नियमों का सबसे जादा पालन किया जाता है तो आप लिखेंगे TCP IP TCP IP और Transmission Control Protocol के रूल्स दिये गए है यूज करने के लिए उनके ओभी बोलते हैं TCP IP के दूई इस तरिये नियमों का Secondary Loss का Secondary Loss का पालन किया जाता है दूई इस तरिये नियमों का पालन दूई इस तरिये नियमों का पालन किया जाता है जो कि TCP में डिफाइन किये गए हैं बच्चे आपके exam से पहले थोड़ी-थोड़ी चोटी-चोटी classes तो आपकी है? अंजली अच्या, ठीक है बच्चे classes में क्या computer देखा आपके लिए बहुत छोटा सा time computer करका हूए है आप इसे छोटे छोटे तरीके से रोज पढ़ते रहें रोज इसे पढ़ते रहें छोटा छोटा तो आपकी परिख्चा से बहुत पहले कंप्यूटर आपका खतम होगा ठीक है इसके बाद देखेंगे बच्चा इंटरनेट से जुड़ने के लिए जरूरी चीजें इंटरनेट से जुड़ने के लिए जरूरी चीजें इंटरनेट से जुड़ने के लिए जरूरी चीजें जो पीडिएफ ठीक है बच्चे पीडिएफ का दियान रखा जाएगा आपका मैंने आपसे बोल दिया उस बात के बारे मां आप बात नहीं करेंगा आप क्लास को समझेंगे सबसे पहली चीज इंटरनेट से जुड़ने के लिए हमको चीजें बच्चे क्या पीसी यानि की परसनल कंप्यूटर परसनल कंप्यूटर दूसरी चीज बच्चे अभी इन टर्म्स को हम समझेंगे क्या टर्म्स होती क्या है दूसरी चीज चीज बच्चे हमको मॉडेम यानि की मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर ये बात भी हम समझेंगे कि मॉड्यूलेटर और डिमॉड्यूलेटर क्या होता है मॉड्यूलेटर एंड डि मॉड्यूलेटर ये बात देखेंगे तीसरी चीज बच्चे क्या जरूरी है ISP Internet Internet Service Provider इतनी बात समझेंगे कि पहले एक personal computer हमको चाहिए इंटरनेट से जुड़ने के लिए उसके बाद एक modem की आवशकता है उसके बाद एक ISP यानि एक ऐसी company जो internet service प्रोवाइड कराती हो लाइक Vodafone and Airtel छीक है अच्छा छीक है सेरनी सुनाने का time भी आएगा सेरनी अभी थोड़ी class कर ले 10-5 पर उसके बाद सेरनी और सेर सुनाए कराएंगे तुम्हें रोज एक सेरनी और उससे अगले दिन एक सेर सुनाया जाएगा यह देखो ISP ISP के बाद बच्चे चाहिए आपको क्या ब्राउजर ब्राउजर और ब्राउजर आप समझेंगे कि ब्राउजर जिस तरह से सबसे पहले ब्राउजर को एकसिस किया जाएगा और ब्राउजर में आप पढ़ते हैं जैसे कि internet explorer आपका ब्राउजर है तो इनके example के बारे में भी हम पढ़ेंगे हम देखेंगे कि UC आपका एक ब्राउजर है Google Chrome एक ब्राउजर है किन्तु फिर होते हैं आपके search engine कि रोम पर भी Google सिर्फ Google क्या होगा आपका search engine चौती चीज आपको ब्राउजर बच्चे दिहान से समझेंगे सबसे पहली चीज EC फिर आपका modem फिर internet service provider फिर ब्राउजर पाँच भी चीज है बच्चे आपके पास search engine search engine फिर देखते हैं आप search engine को और चटी चीज चटा होता है आपका बच्चे संचार माध्यम संचार माध्यम इन सभी चीजों को च्छेग च्छेट टर्म्स को हम समझेंगे कि यह च्छेट टर्म्स आपकी अच्छा सब के संफ मकार कोई नी पढ़ते हैं पढ़ेंगे यह ऐसा होता कि एक्जाम टाइम पर लोग कहते को हमारा revision नहीं हुआ revision के लिए हमें time नहीं मिल रहा जी यह मकार ही तो रहते हैं जो अब नहीं पढ़ते हैं पेपर टाइम पर फिर तुम्हह पतव हुआ इनके साथ क्या होता है हमारा पेपर तब तुम्हारा बिगड़ाय गई जब तुम ममस्ती कर रहे हो तुम ये सूचते हो कि पेपर सथ पहले तस दिन पहले पहले पढ़े कि लिए कोछ नहीं होता ये बात समझेंगे, समचार माद्यम, कम्यूनिकेशन मीडियम, जो अभी से भीया लगातार मेहनत करता रहेगा, लगातार अभी से जुड़ा रहेगा एकजाम तक, तो उसके लिए एकजाम बहुत आसान हो जाएगा, और मैंना आपसे प्रामिस किया है, कम्प्यूटर टैन आउट आफ टैन, दिल्ली पुलिस कराएगी, मेरी जिम्मेदारी है, मेरी जिम्मेदारी है, उस बात के लिए आप परिसान नहों, ठीक है, अंजली गूजर, अरा क्यूट तो हम हैं, कितनी बात तो बताईए तुम्हें चलो कोई नहीं, ठीक है वहीं, चलो, इतनी तारीफ मत करेगरो तुम्हें, इन 6 की 6 ट्रम्स को हम कल की क्लास में समझेंगे बच्चे, और इसके बाद में होगे आपकी इंटरनेट की एक्सरसाइज, थैंक यू, जैंद, अपना ख्याल रखें, आराम से घर जाएं